स्वाम लेकूम स्ट्रेंट्स, आई में जोर इंस्ट्रक्टरोब हीदर इमर मेरे कहरी असे हुँगे, टियर से लेक्सर्चर में अमने एक्सर्साइज 8.3 को कॉप्लेट किया था, आज एम इसके रिए एक्सर्साइज 8 तेकेंगे, वीडियो देखने से पहले इसको लाइक करे करें, खाले करें, और सब्सक्राइब करें तो मास रएन दिपमेड एक्सर्साइज 8 एंस्ट्रट करतें शे रिएक्सरैज 8 है हम knot8 तो कुच्ण ⁪ ?ooooo प्रेक्ट आंसर, question no.1 हमारा mcqs कहा है mcqs 1 if x-1, y-1 is equal to 0,0 then x, y is x-y की value उतारी अब इसमें हमारे पास्य order पेर x-1, y-1 is equal to 0,0 अब इसमें हम क्या करेंगे अब यह जाएगा हमारे पास x-1 equal to 0, दोनों order पेर equal है तो first वाली value first equal, second वाली second equal और second y plus 1 equal to 0 यहां से हमें x की value 1 मिलेगी और इधर से y की value plus 1 इधर हैगा तो minus 1 मिलेगा यहां से यह order पेर बनेगा वो हमारे पास 1 minus 1 तो यह इसका हमारे पास right answer तो correct option इसमें हमारे पास A A is the right option इसके बाद second हमारे पास इस तरह करना short question भी इसमें आता रहता है यह बिसार ध्यान से देखिए इसकी value change भी कह सकता है यह भी आ सकता है उसके बाद second हमारे पास if x,0 equal होजेगा 0,y तो हमने next फिर order पेर बताना है कि मारे पास x,y order पेर क्या होगा अब इसमें भी same rule उसके, first element first की कुल होगा यहां से x की value 0 होजेगी, second second की कुल होजेगी, यहां से y की value भी 0 होजेगी तो x,y हमारे पास order पेर जो बनेगा वो 00, 00 इसका order पेर बनेगा इसका जो right option है भा हमारे पास C है, C is the right option इसके बाद mc कुस 3 है, 0.2-3 lies in coordinate, अब देखें, 0.2-3, किस coordinate में लाए रगते है अब इसका सही, यहनि मैंने आप एक shortcut wave देता और एक सोटा सा graph बनें यह plus हो तो यह भी plus, यह minus, यह minus, अब देखें, x की value plus है, यहनि x की value plus किदर होगी, यह हमारे पास plus है, उसके बाद y की value negative, अब y की value negative का होगी, अब देखें, plus यह negative यह, क्योंकि प्लस इदर भी आएगा, इदर भी आदेगा आदेगा, उसके बाद y की value minus, माइनस इदर भी आदेगा, इदर भी आदेगा, तो यह आपका सही आमसर बदेगा, plus minus इसका जो, यानि समयने सही quadrant बनेगा, वो quadrant 4 बनेगा, इसके बाद 4 mcqs है, इसके बाद 4 mcqs है, अब 4 है हमारे पस, point minus 3 minus 3 lies in quadrant, अब minus 3 minus, अब देगा, तो नो negative, यह plus, plus, minus, minus, x भी negative, y भी negative, यह इसका quadrant, नेग्स है हमारे पस mcqs नमबर 5, 5 में के, इसने का, if y is equal to 2x plus 1, y की value हमारे पस 2x plus 1 है, और इसमें x2 है, x की value 2 है, तो आपने y बताने y क्या होगा, simple, आप x की value सेक्वेशन में प्लाइए, यह जेगा, y is equal to 2 into x की value 2 plus 1, 2 to the 4 plus 1, और यह 4 plus 1, 5, तो y की value हमें यह आपने आपने यह 5 में प्लाइए, satisfy the equation y is equal to 2x, equation हमारे पस y is equal to 2x, कौन सा order pair इसे satisfy करते हैं, इसका असान में यह क्या order pair की value जिसमें अप्लाइए करते हैं, first है हमारे पस a में, a में जो order pair है वो 1, 2 है, अब x की value 1, y की 2 अप्लाइए, है, 2 is equal to 2 into 1, 2 is equal to 2, दोनों साइडे इसकी equal होगी, इसका मतलब a इसका right option, इसमें अब b को apply करें, c को करें या d को करें, तो इसकी दोनों साइडे आपस में equal नहीं होगी, equal नहीं होगी, इसमें यह वारे page satisfy से net करें, यह था हमारे पास mc question no.6, इसका question no.1 complete होगी है, next इसमें true false है, अब यह हम इसका question no.2 देखते हैं अब यह साथ है, जी question no.2 है, identify the following statement as true or false, हमने यह बताना है statement रही है या गलत है, अब इसमें हमारे पास question no.2 part 1 है, अब इसमें का point O है हमारे पास part 1 में, उसकी value 00, और यह quadrant 2 में लाई कर लें, अब इसका ज़र आप graph paper पे plot करते हैं, तो 00 हमेशा origin पे आता है, यह किसी भी quadrant में false नहीं करता है, न 1 में न 2 में, न 3 में, न 4 में, हमेशा यान रखेंगे, 00 origin पे लाई करता है, और origin पे जो point लाई करें, वो किसी भी quadrant में लाई नहीं करता, तो फिर यह quadrant 2 में लाई नहीं करेगा, यह हमारे पास option false वरे इसमें first option राउंड कर जाएगा, second है हमारे पास, second देखेंगे, the point, point है हमारे पास, two zero, two lies on x-axis, x-axis पे लाई करता है, आसान में यह है कि आप इसको check कर लिए, अब इसमें x की value two है, यह one, यह two, यह two over y पे values की zero है, यह देखें किस axis पे लाई कर रहे, यह x-axis के लाई कर रहे, तो इसमें यह option क्या लेकर, प्रूब है, x की value given of y given नहीं है, तो यह हमेशन x-axis पे लाई कर लिए, उसके बाद third है, the graph of x is equal to minus two is a vertical line, x is equal to minus two, इसका जो graph है, यह vertical line है, अब देख लें इसके, अब यह minus one और यह minus two हो जाएगा, अब इसके minus two इदर आ जाएगा इसके, जब आप इसके graph graph करें तो यह आपको vertical line मिलने का मतलब क्या है, की option हमारे पस क्या हो जाएगा, two, उसके बाद four option, three minus y equal to zero is a horizontal line, यह हमारे पास एक horizontal line है, अब इसमे minus y इदर आएगा plus y जाएगा, यह जाएगा, आप इसको प्लाट कर लें, अगर आप इसी प्लाट करें, चलिए एक नेया graph बनाने, one, two और यह three, यह जब आप इस पे graph प्लाट करता है, यह आप ए horizontal line मिलती है, तो यह option भी क्या आजएगा, इसके बाद next step five, the point, point हमारे पास q है, minus one, two, is in quadrant three, यह quadrant three मलाई करते है, अब हम इसे रहो यह object है, यह quadrant three मलाई करता है, यह अब इसमें यह point है हमारे पास, यह plus, यह plus, यह minus, minus, x minus है y plus, यह minus, यह plus, तो कौन सा quadrant बनेगा, यह quadrant two बनेगा, quadrant three नहीं बनेगा, यह भी क्या आलेगा, फॉल चलते हो, उसके बाद next six है, six है, हमारे पास the point r जो है, minus one, minus two, is in quadrant four, यह quadrant four में फॉल करता है, यह हमने check करने, अब इसमें देखें, plus, plus, minus, minus, x b minus, y b minus, यह quadrant three में लाइग करेगा, quadrant four में फॉल नहीं करेगा, यह भी क्या आलेगा, यह भी फॉल करेगा, यह भी फॉल करेगा, यह भी फॉल करेगा, इसके बाद next है, हमारे पास option seven है, y is equal to x, y is equal to x, is a line on which origin lies, यह एक ऐसी line है, जिसके origin lie करते हैं, अब इसका graph देखें, इसका graph चाहिए ना बनाएं, लेकिन इसमें मैं एक point आपको बताया हुआ था, start में जब graph बनाएते, y equal to x से एक equation होती है, और एक equation होती है, y is equal to x plus one, या minus one, इन में मैंने आपको एक point ये discuss किया था, कि अगर आपके पास कोई constant add हो है, या subtract हो है, कोई भी constant add हो, या subtract हो, तो उसका graph कभी भी origin से पास नहीं करीगा, इसका graph कभी भी origin से पास नहीं करीगा, और अगर y equal to x हो, y equal to two x हो, y equal to three x हो, four x हो, या x is equal to 2y हो इस तरह कि अगर options आजें तो इसका graph हमेशा origin से pass करेंगे शर्त ये कि उसमें कोई भी constant add या subject ना हो रहा हूँ इसकी तरह अगर add subject हो रहा है तो origin से pass नहीं करेंगा और अगर add subject हो रहा है तो हमेशा graph origin से pass करेंगा तो ये इसने क्या का y is equal to x is a line on which origin lies इसमें origin लाए करेंगे बिल्कुल लाए करेंगे क्यों ही ये line origin से pass करेंगे तो ये option के वाज़ेगे हमारे पास true उसके बाद next है 8 the point b जो है हमारे पास one one point b to one one है lies on the line x plus y equal to zero इस line को lie डाने आप इसमें point apply करें one plus one equal to zero two equal to zero but two is not equal to zero लेकन two जो हो zero equal नहीं है अगर दू साइड equal होती तो reason यह क्या करेंगा point line two पर lie करेंगा द्रवाइस नहीं करेंगा तो आप यह lie नहीं करेंगा तो यह क्यों है आनेगा यह हमने 8.1 का question number I think 3 था यह last question तो विस नूमर 5 वहाँ हमरे इसको इसको थीस करेंगा इसके बाद next हमारे पास option 9 है यह 8 थी option 9 है हमारे पास the point x जा है 1 minus 3 lies in coordinate 3 यह coordinate 3 में लाए का रहें अब इसको चेक कर लें यह plus plus minus minus अब यह संदे एक्स प्लस और यह minus है x प्लस और यह minus 3 यह coordinate 4 में फॉल करेगा coordinate 3 में फॉल नहीं करेगा यह फॉल करेगा इसके बाद next हमारे पास है इसका last option question number यह option 10 है the point r है 01 lies on the x-axis यह चाहिए नहीं यह x-axis पे लाए करता है यह नटी अब इसका भी graph बना रहे एक्स पे 0, y पे 1 जब आप इसका graph बनाते हैं तो यह parallel to x-axis बनेगा अगर graph नहीं बनाते हैं उसने सिर्फ एक्स पूच है तो आप चेक करेंगे यह वारा point किस एक्स पे लाए कर है यह y पे लाए कर रहे एक्स पे लाए नहीं कर रहे तो यह क्या हो जाएगे हमारे पास बाल चाहिए यह था हमारे पास question no.2 अमीद है समझे हैं इसमें कोई मसला नहीं है इसको करेंग समने कोई चोगा तॉमेक से डिसक्स करें आप अमीद है आप बन्साथ एकल नहीं हो तॉमारे नहीं तॉमाष प्रिष्याग नहीं डिसक्राइऑ शेख भीड़ potrzeb